हेलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी को amax computer में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कि अगर हमें इस टाइप का अगर एक envelope का डिज़ाइन बनाना हो तो दोस्तों कैसे बनाएंगे हम डिज़ाइन इस टाइप का, सारी चीज़ इस वीडियो के अंदर हम स्टेप बाय स्टेप सीखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और coreldraw के अंदर हम इस टाइप का कैसे हम एक डिज़ाइन करते हैं envelope का, सारे चीज़ हम इस वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। तो दोस्तों देखेंगे ऑलरेडी मैंने इस coreldraw के अंदर मैंने इस टाइप का बना कर रखा हूँ डिज़ाइन, और इसी टाइप का कैसे हम एक डिज़ाइन बनाते हैं coreldraw के अंदर आपको यहाँ पे सिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों क्या करते हैं, इसको सबसे पहले हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं और इसको यहाँ से हम डिलीट कर देते हैं। और डिलीट करने के बाद दोस्तों देखेंगे यहाँ पे मैंने जो भी चीज़ लिखना है यहाँ पे ऑलरेडी लिख कर रख दिया हूँ। दोस्तों ये ऑलरेडी इसलिए लिख कर रख दिया हूँ ना ताकि वीडियो बड़ा ना हो जाए, इसलिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिख कर रख दिया हूँ। दोस्तों यहाँ पे कुछ आपको यहाँ पे देखेंगे आइकॉन मिलेगा, क्लिप आर्ट मिलेगा और यहाँ पे दोस्तों देखेंगे आपको क्लिप आर्ट मिलेगा। ये सारी चीज़ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपका इसका लिंक मिल जाएगा, आप जाकर वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और जो यहाँ पे डिज़ाइन बनेगा उसका भी आपको फ्री में आपका डिज़ाइन यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से रिटेंगल लेंगे। दोस्तों यहाँ से रिटेंगल लेंगे और ऐसे ड्रैग करेंगे रिटेंगल को, और ड्रैग करने के बाद दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पे हम के आपको पिक टूल मिल जाएगा ऊपर में, यहाँ पे ऊपर में पिक टूल होगा और इस पिक टूल पे क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पे यूनिट का ऑप्शन मिल जाएगा। देखिए, और इस यूनिट पे क्लिक करना है, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको क्या करना है कि इंच पे क्लिक करना है। जो हमारा envelope का साइज होगा वो यहाँ पे एट टेन पॉइंट गुना चार होगा और जो हमारा डिज़ाइन बनेगा वो हमारा साढ़े नौ साढ़े चार में बनेगा। तो यहाँ पे इस रेक्टेंगल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से वाइट कर देंगे। और करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको साइज मिल जाएगा, देखेंगे ऊपर में, और इसको ऊपर में हम आपको क्या करेंगे, यहाँ पे 9.5 कर देंगे और नीचे में कर देंगे यहाँ पे 4.5 और सिंपल क्या करेंगे, एंटर दबा देंगे। जैसे ही एंटर दबाएंगे तो हमारा साइज यहाँ पे बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए दोस्तों, और उसके बाद से हम क्या करेंगे, एक और हम यहाँ से क्या करते हैं, एक रेक्टेंगल ले लेते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ से एक और रेक्टेंगल ले लेते हैं और रेक्टेंगल लेने के बाद दोस्तों क्या करते हैं, इस रेक्टेंगल को हम यहाँ से ऐसे ड्रैग कर लेते हैं। देखिए दोस्तों इस रेक्टेंगल को ऐसे ड्रैग करेंगे, थोड़ा सा यहाँ से जूम कर लें। जब आप अपने माउस को स्क्रॉलिंग करेंगे ना, यहाँ से ऊपर नीचे स्क्रॉलिंग करेंगे तो आपको जूम इन जूम आउट आपको यहाँ पे हो जाएगा। दोस्तों यहाँ से हम स्क्रॉलिंग कर रहे हैं तो ये देखेंगे ये जूम इन जूम आउट हो रहा है। देखिए दोस्तों इतना होने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे कंट्रोल क्यू कर देना है, नहीं तो दोस्तों आपको क्या करना है कि जाना है ऑब्जेक्ट के अंदर और यहाँ पे कन्वर्ट टू कर्व मिल जाएगा। देखिए दोस्तों, और यहाँ से इसका शॉर्टकट होता है कंट्रोल क्यू। यहाँ पे कंट्रोल क्यू दबाएंगे नहीं तो इस कन्वर्ट टू कर्व पे क्लिक करेंगे तो ये कर्व हो जाएगा। उसके बाद से आपको यहाँ पे एक शेप टूल मिलेगा, देखिए, और इस शेप टूल पे क्लिक करना है और यहाँ पे इसको ऐसे सेलेक्ट कर देना है। देखिए, और इसको क्या करना है कि थोड़ा सा यहाँ से ऊपर ले जाना है। देखिए इतना ऊपर ले जाना है और ले जाने के बाद दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक कर देंगे, एक क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आएंगे, देखिए कन्वर्ट टू कर्व आपको यहाँ पे मिल जाएगा। देखिए इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कन्वर्ट टू कर्व, और यहाँ पे करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक कर्सर आएगा, इसको क्या करना है आपको ऐसे ड्रैग कर देना है और एक यहाँ पे आएगा और इसको भी थोड़ा सा ऐसे मेंटेनेंस कर लेना है। देखिए दोस्तों, और इसको थोड़ा सा हम ऐसे कर लेते हैं और करने के बाद दोस्तों इसको क्या करते हैं, थोड़ा सा ऐसे हम नीचे कर लेते हैं। देखिए दोस्तों इधर आ रहा है तो हम अपने जो हमारा कीबोर्ड है ये डाउन एरो से हम क्या करेंगे, इसको नीचे कर लेंगे और इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा ऐसे हम सेंटर कर लेंगे। देखिए दोस्तों ऐसे सेंटर करेंगे और सेंटर करने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा ऐसे हम एडजस्ट कर लेते हैं ताकि हमें देखने में सुंदर लगे। दोस्तों इतना होने के बाद हम क्या करेंगे, इसके अंदर हम कुछ कलर फिल करते हैं। तो यहाँ से हम क्या कर लेते हैं, कलर फिल कर देते हैं और इस पर कलर फिल करेंगे और नीचे आएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको यहाँ से क्लिक कर देंगे ना इस कलर पे, तो आपको यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा और यहाँ से क्या करना है, कलर व्यू पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको जो भी कलर लेना है आप यहाँ से ले सकते हैं। तो सिंपल हम ऐसा कलर लेते हैं और यहाँ से ओके कर देते हैं और इसी पे क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के बाद दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पे आपको एक सेंटर पॉइंट मिलेगा, इस सेंटर पॉइंट को ले आकर यहाँ पे रख देना है। और रखने के बाद दोस्तों क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और एक बार और क्लिक करना है। ये सेंटर पॉइंट यहाँ पे आ गया है। यहाँ पे आपको राउंडेड करने का ऑप्शन आ गया है, रोटेट करने का, यहाँ से भी रोटेट कर सकते हैं। सिंपल आपको क्या करना है कि ऊपर को ऐसे ले जाना है और ऊपर ले जाने के बाद दोस्तों आपको राइट क्लिक कर देना है कीबोर्ड में। जैसे ही राइट क्लिक करेंगे तो आपका एक डुप्लीकेट बन जाएगा। देखिए दोस्तों, और इसका कलर हम क्या करते हैं, यहाँ से जाते हैं और यहाँ से ये कलर कर देते हैं। और फिर से क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे आएंगे और यहाँ से इस कलर को थोड़ा सा यहाँ से हम कुछ ऐसा कलर कर देते हैं ताकि हमें देखने में सुंदर लगे। देखिए दोस्तों, और यहाँ से ओके कर देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे शेप टूल पे क्लिक करेंगे और शेप टूल पे क्लिक करेंगे और इस कॉर्नर पे क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे कि इस कॉर्नर को ऐसे हम नीचे ड्रैग कर देंगे। देखिए दोस्तों ऐसे नीचे ड्रैग कर देंगे और इसको भी क्या करेंगे, ऐसे सेलेक्ट करेंगे और इसको थोड़ा सा अपने कीबोर्ड की मदद से इसे डाउन कर देंगे और इस कॉर्नर को ऐसे पकड़ेंगे और थोड़ा सा इसको क्या करेंगे, ऐसे एडजस्ट कर देंगे। देखिए दोस्तों इतना होने के बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा ऊपर वाला है इसको हमें नीचे करना है, तो अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ पेज डाउन करेंगे तो ये नीचे चला जाएगा। देखिए दोस्तों इतना होने के बाद आपको क्या करना है कि ये दोनों को ऐसे सेलेक्ट कर लेना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे आना है और ऐसे दोनों को सेलेक्ट कर देना है। हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा यहाँ से इधर थोड़ा सा रोटेट कर देते हैं, थोड़ा सा इधर ला देते हैं और यहाँ से स्क्रॉलिंग करके थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। क्या करेंगे, इसको ऐसे हम सेलेक्ट करेंगे दोनों को और यहाँ पे ऊपर आएंगे और राइट क्लिक कर देंगे तो इसका आउटलाइन हट जाएगा। दोनों को ऐसे सेलेक्ट करेंगे और राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से क्या करेंगे, पावर क्लिप कर लेंगे और इसके अंदर हम पावर क्लिप कर देंगे। तो दोस्तों देखेंगे ये इसके अंदर चला गया है।
दोस्तों इतना होने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे और इसके अंदर चले जाएंगे और दोनों को ऐसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से कंट्रोल जी कर देंगे। करने के बाद दोस्तों क्या करेंगे कि इसको ऐसे ऊपर ले जाएंगे, ड्रैग करेंगे और अपने की अपने माउस से राइट क्लिक करेंगे ना तो हमारा डुप्लीकेट बन जाएगा। इसको क्या करेंगे कि ऐसे छोटा कर देंगे। देखिए दोस्तों ऐसे छोटा करेंगे और इसको यहाँ पे लाएंगे और लाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दो मिरर मिल जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको दो मिरर मिल जाएगा, एक मिलेगा वर्टिकल और एक मिलेगा हॉरिजॉन्टल। आपको क्या करना है कि पहले वर्टिकल करना है और उसके बाद से हॉरिजॉन्टल करना है। करने के बाद दोस्तों इसको क्या करना है कि आपको यहाँ पे लाना है और लाने के बाद दोस्तों ऐसे एडजस्ट कर देना है। इस पर डबल क्लिक करना है और इसको क्या करना है, इसे थोड़ा सा रोटेट कर देना है। रोटेट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि इसे थोड़ा सा जूम करेंगे और ऐसे क्या करेंगे, हम थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं ताकि हमें देखने में सुंदर लगे। देखिए दोस्तों इतना होने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से थोड़ा सा इधर कर लेते हैं। करने के बाद दोस्तों यहाँ से फिनिश कर देंगे तो दोस्तों देखेंगे कुछ इस टाइप का हमारा डिज़ाइन देखने को मिल रहा है। दोस्तों इतना होने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से जाएंगे और यहाँ से एक पेन टूल लेंगे और जब इस यहाँ पे कॉर्नर पे आपको एक क्लिक मिलेगा और जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको क्या करना है कि पेन टूल पे क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पे क्लिक करना है और एक यहाँ पे क्लिक करना है और इसको क्या करना है कि ऐसे क्लिक कर देना है और यहाँ पे ले आकर इसे ज्वाइंट कर देना है। ज्वाइन करने के बाद दोस्तों ये हमारा जो कर्सर है ये फ्री हो जाएगा। उसके बाद से पिक टूल पे क्लिक कर देना है। आपको क्या करना है कि जाना है ऑब्जेक्ट के अंदर और यहाँ से आपको कन्वर्ट टू कर्व कर देना है, नहीं तो क्या करेंगे इसको ऐसे ही रहने देंगे, कंट्रोल क्यू कर देंगे। करने के बाद दोस्तों आपको शेप टूल के अंदर जाना है और शेप टूल के अंदर जाने के बाद आपको क्या करना है कि सिंपल यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कन्वर्ट टू कर्व मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस कॉर्नर को ऊपर ले जाएंगे और इस कॉर्नर को थोड़ा सा ऐसे नीचे ले जाएंगे और थोड़ा सा इसको ऊपर ले जाते हैं। देखिए दोस्तों और इतना होने के बाद दोस्तों फिर नीचे वाले पे क्लिक करेंगे, कन्वर्ट टू कर्व कर देंगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है। फिर इसको भी हम क्या करते हैं, थोड़ा सा ऐसे करते हैं और यहाँ पे क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको ऐसे कर देते हैं। देखिए दोस्तों ऐसे करते हैं और थोड़ा सा इसको और थोड़ा सा ऐसे रोटेट कर देते हैं ताकि हमें देखने में सुंदर लगे और इसको थोड़ा सा ऐसे कर देते हैं। देखिए दोस्तों इतना होने के बाद हम क्या करेंगे, इसी पे डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको सेंटर मिलेगा। इस सेंटर को आपको ऊपर लाना है, यहाँ पे इस कॉर्नर पे लाना है और यहाँ पे आपको रोटेट का ऑप्शन मिल जाएगा, ऐसे रोटेट कर देना है। देखिए दोस्तों और राइट क्लिक करना है, एक डुप्लीकेट बन जाएगा। आपको क्या करना है कि आपको जाना है यहाँ से एक पिक टूल मिलेगा और यहाँ से आप एक पिक टूल ले लेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इस कलर को पिक कर लेंगे और ऊपर में इस कलर को डाल देंगे। और फिर से क्या करेंगे, आप पिक टूल पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से क्या करेंगे, इस कलर को पिक करेंगे और फिर इस पे हम क्लिक कर देंगे और दोनों को ऐसे क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, ऐसे दोनों को सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे तो इसका आउटलाइन हट जाएगा। दोनों को इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से पावर क्लिप कर कर अंदर कर लेंगे। तो दोस्तों देखेंगे कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिल रहा है।
आपको क्या करना है कि इस लोगो को यहाँ पे लाना है और इस लोगो को यहाँ पे एडजस्ट कर देना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे इस लोगो को ऐसे एडजस्ट कर देना है ताकि देखने में सुंदर लगे। इतना होने के बाद आपको क्या करना है कि इस कंप्यूटर का जो आपका जो भी इंस्टीट्यूट का नाम होगा आप इस इंस्टीट्यूट का नाम यहाँ पे लाएंगे। देखिए दोस्तों ऐसे लाएंगे और इस ये थोड़ा नीचे चला गया है तो इसे कंट्रोल एक्स कंट्रोल भी कर देंगे तो ऊपर चला जाएगा। और इसको क्या करेंगे कि ऐसे थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं ताकि हमें देखने में सुंदर लगे। और इतना छोटा करने के बाद दोस्तों क्या करेंगे कि इसको यहाँ पे ही रहने देते हैं और इसका कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जो भी कलर लेना चाहते हैं। और सिंपल यहाँ से हम पिक कलर लेते हैं और यहाँ से क्या करते हैं पिक का कर और इसके अंदर ये कलर को हम फिल कर देते हैं और पूरे तरह से हम फिल कर देंगे। और फिल करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ से इसका आउटलाइन हटा देंगे। दोस्तों आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। आपको क्या करना है कि यहाँ से एक और रेक्टेंगल लेना है। रेक्टेंगल लेने के बाद दोस्तों ऐसे एक रेक्टेंगल को ड्रॉ करना है। देखिए दोस्तों ऐसे ड्रॉ करेंगे, थोड़ा सा इसे पतला करेंगे और थोड़ा सा पतला करते हैं और यहाँ से पिक कलर लेते हैं और इस कलर को पिक करते हैं और इसके अंदर हम पिक कलर का कर और इसे हम फुल कर देंगे। करने के बाद दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ से आपको ट्रांसपेरेंस टूल मिल जाएगा और यहाँ से क्या करेंगे इसको ऐसे ट्रांसपेरेंस कर देंगे ताकि आपको देखने में सुंदर लगे। देखिए दोस्तों इतना करने के बाद दोस्तों हम क्या करते हैं इसको थोड़ा सा ऐसे पतला कर लेते हैं। पतला करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद से आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको Email Id, मोबाइल नंबर और यहाँ पे एड्रेस आपको तीनों यहाँ पे मैंने लिख कर रख दिया हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो जाए। और इसको ले आकर यहाँ पे हम नीचे रख देंगे। देखिए दोस्तों और ये नीचे चला गया है, सिंपल कंट्रोल एक्स कंट्रोल भी कर देंगे तो ये ऊपर चला जाएगा। और इसको क्या करेंगे यहाँ से वाइट कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको Email Id, फ़ोन नंबर और यहाँ पे एड्रेस का तीनों का हम यहाँ पे आइकॉन डाल दिए, आप यहाँ से अपना एड्रेस डाल सकते हैं। और सिंपल यहाँ से कंट्रोल जी करते हैं और इसको दोनों को ऐसे दबाएंगे और सी दबा देंगे तो ये सेंटर हो जाएगा। दोस्तों देखेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा है। उसके बाद से दोस्तों हम क्या करते हैं, ये हमारा वेबसाइट है और इस वेबसाइट को हम क्या करेंगे यहाँ पे एडजस्ट कर देंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे एडजस्ट करेंगे और इसको कंट्रोल एक्स कंट्रोल भी कर देंगे तो ये हमारा कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है। उसके बाद से आपको क्या करना है कि यहाँ पे मैंने एक क्लिप पार्ट को डाउनलोड का कर रख दिया हूँ और इस क्लिप पार्ट को हम क्या करेंगे यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे पावर क्लिप का कर और इसके अंदर एडजस्ट कर देंगे और जाएंगे हम एडिट के अंदर, ऊपर आपको एडिट मिल जाएगा। और जाने के बाद दोस्तों क्या करेंगे कि इस पावर क्लिप पे क्लिक करेंगे और यहाँ से पेज डाउन का कर और सारे के नीचे चले जाएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ से हमने क्या किया, इसे नीचे चला गया और इसको क्या करेंगे कि यहाँ पे थोड़ा सा इधर लाएंगे और लाने के बाद दोस्तों क्या करेंगे कि इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, अपने अनुसार ऐसे एडजस्ट कर देते हैं। देखिए इतना एडजस्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसका कलर कुछ हम यहाँ से हल्का कर देते हैं कुछ इस टाइप का। और करने के बाद दोस्तों यहाँ से फिनिश कर देंगे तो हमारा देखने में कुछ इस टाइप का लगेगा। देखिए दोस्तों और, और इसका कलर हम थोड़ा हल्का करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे और जाएंगे नीचे में और नीचे में जाने के बाद दोस्तों यहाँ से कलर व्यू पे जाएंगे और थोड़ा सा इसे और ऊपर ले जाएंगे। देखिए दोस्तों इस कॉर्नर को थोड़ा सा यहाँ से ऊपर ले जाएंगे और ला जाने के बाद यहाँ से ओके कर देंगे। और यहाँ से क्या करेंगे, फिनिश करेंगे तो हमारा कुछ इस टाइप का आपका इंटरफेस आ चुका है। इसको क्या करेंगे कि ऐसे थोड़ा सा और बड़ा कर देते हैं। और उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे एडमिशन फॉर्म है, दो, दोस्तों यहाँ पे कोई भी फॉर्म को आप इस envelope के अंदर डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एडमिशन फॉर्म लिख दिया हूँ, इसको क्या करेंगे यहाँ पे लाएंगे और लाने के बाद दोस्तों इसको क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं। और यहाँ पे हमारा envelope फॉर्म है वो नीचे चला गया तो कंट्रोल एक्स कंट्रोल we का कर ऊपर कर लेंगे। देखिए दोस्तों, और इसको क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको यहाँ पे लाते हैं। और लाने के बाद दोस्तों इसका कलर यहाँ से हम रेड कर देते हैं। और रेड करने के बाद दोस्तों क्या करते हैं, यहाँ से एक रेक्टेंगल को ऐसे ड्रॉ करते हैं और ऐसे एक रेक्टेंगल को ड्रॉ करेंगे। और ड्रॉ करने के बाद दोस्तों इसका कलर हम यहाँ से रेड कर देते हैं और यहाँ से आउटलाइन हटा देते हैं। और इसी का एक डुप्लीकेट लेंगे और नीचे में यहाँ से एडजस्ट कर देंगे। देखिए दोस्तों यहाँ से लाएंगे और यहाँ से एडजस्ट कर देते हैं। और यहाँ से क्या करते हैं, डबल यहाँ से राइट क्लिक कर देंगे, तभी यहाँ से हमारा डुप्लीकेट बनेगा। तो दोस्तों देखेंगे यहाँ पे मैंने डुप्लीकेट बना लिया हूँ और कुछ हमारा देखने में कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा है। दोस्तों इसके अंदर अगर आप और कुछ लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे लिख सकते हैं, वो आपका मर्जी है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना है कि नाम जो लिखा जाता है, एड्रेस लिखा जाता है, वो सारी चीज़ लिखना है। तो यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे कि डुप्लीकेट बन जाएगा। आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको टेक्स्ट टूल लेना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको टेक्स्ट टूल मिल जाएगा और इसका शॉर्टकट होता है एफ एट। इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे टेक्स्ट टूल का ऑप्शन आ जाएगा, इसको ऐसे सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे क्या करना है, आपको टू कर देना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे केवल टू देना है और नहीं तो यहाँ पे आप name, father's name, address, mobile number जो भी देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। तो सिंपल हम यहाँ से टू कर देते हैं और टू करने के बाद दोस्तों यहाँ पे इसको एडजस्ट कर देते हैं और जाते हैं यहाँ से पेन टूल लेते हैं। और पेन टूल लेने के बाद हम क्या करते हैं, यहाँ से एक लाइन को ऐसे ड्रॉ कर लेते हैं। देखिए दोस्तों ऐसे एक लाइन को ड्रॉ करेंगे और यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ये हो जाएगा। और इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा यहाँ से मोटा कर देते हैं। और मोटा करने के बाद दोस्तों देखेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है। और इसी का क्या करते हैं, एक डुप्लीकेट बना लेते हैं, ऐसे नीचे लाएंगे और राइट क्लिक कर देंगे और कंट्रोल are करेंगे तो ये हमारा एक डुप्लीकेट बन जाएगा। और एक बार कंट्रोल are करते हैं तो दोस्तों देखेंगे यहाँ पे हम एड्रेस वगैरह जो भी लिखना चाहते हैं वो लिख सकते हैं। सिंपल हम इसे क्या करते हैं, इससे बड़ा कर देते हैं। और इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो सिंपल क्या करेंगे, इसे ऐसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसका जो भी कलर देना चाहते हैं वो आप यहाँ से इसका कलर दे सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ से जो भी कलर देना चाहते हैं वो आप कलर सिंपल क्या करेंगे, यहाँ से दे देंगे।
तो दोस्तों यहाँ पे रेड कुछ अच्छा दिख नहीं रहा है, तो हम यहाँ से क्या करते हैं, ब्लैक ही रहने देते हैं ताकि हमें देखने में ब्लैक अच्छा लगे। और यहाँ पे दोस्तों देखेंगे यहाँ पे हम जो envelope का डिज़ाइन होता है वो फाइनली यहाँ पे बनकर तैयार हो चुका है। और यहाँ से हम पूरी तरह से होम स्क्रीन मतलब कि फुल स्क्रीन आपको ककर दिखा रहा हूँ। दोस्तों अगर इस टाइप का अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं इसी टाइप का वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।